Mahadev classes में आप सभी का स्वागत है। आज जो है मैं आपको राजस्थान, Rajasthani Shaili के बारे में पढ़ा रही थी, तो उसका आज पार्ट टू है और इसमें आगे हम फिर मेवा, मेवाड़ के बारे में भी पढ़ेंगे। तो किस तरह से है ये। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है मेरा कि तीन, तीनों नायिकाओं के श्रेष्ठ नायिका कौन सी है, यानी तीन नायिका बताई थी कल मैंने, तो उनमें श्रेष्ठ नायिका कौन सी है? तो वो है स्वकिया। कौन सी है? स्वकिया। राजस्थानी चित्रकला किस अवधि में विकसित हुई, यानी किससे किस टाइम तक चली थी? तो ये चली है 1550 से 1900 तक। कब तक चली है? 1550 से और 1900 तक। राजस्थानी चित्रकला का आरंभिक स्वरूप किस शैली से प्रभावित था? तो ये जो ये जो थी ये अपभ्रंश शैली से प्रभावित थी। किस शैली से प्रभावित थी? अपभ्रंश शैली से प्रभावित थी। और आप सभी से अनुरोध है कि प्लीज़ जो है मेरे चैनल को लाइक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों में शेयर भी कीजिए, तभी मुझे जो है मोटिवेशन मिलेगा आपसे कि मैं जो हूँ और अच्छी अच्छी वीडियो बना के लाऊं। और ये कंप्लीट कराने के बाद फिर जो है मैं आपको कुछ विशिष्ट क्वेश्चन जो हैं जो अपने द्वारा तैयार किए गए हैं, जो आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे, वो मैं आपको कराऊंगी। तो तब तक जो है आप सभी जो है मेरे साथ ऐसे ही बने रहें। आगे है राजस्थानी चित्रण विधि थी, यानी राजस्थानी की जो चित्र थे उनकी चित्रण विधि क्या थी? टेम्परा। फड़ संबंधित है राजस्थानी लोक कला, यानी फड़ जो है किससे संबंधित है? राजस्थानी लोक कला से संबंधित है। ठीक है। अगला है फड़ चित्रण के लिए राजस्थान का प्रसिद्ध स्थल है, यानी जो है फड़ चित्रण जो था कहाँ पर होता था, कहाँ पर उसका प्रसिद्ध है? तो ये जो फड़ चित्रण था ये आपका होता था भीलवाड़ा में। आगे है अंतर्राष्ट्रीय फड़ चित्रकार और भीलवाड़ा के गौरव पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित नब्बे वर्षीय श्रीलाल जोशी। कौन? श्रीलाल जोशी। इनका निधन कब और कहाँ हुआ? ये यानी कौन सी चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है श्रीलाल जोशी? फड़ के लिए। तो ये क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है। और कौन सा सम्मान मिला है श्रीलाल जोशी को? पद्म श्री। तो इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो इनकी मृत्यु जो थी 2 मार्च 2018 भीलवाड़ा में हुई थी। राजस्थान का प्रतापगढ़ प्रसिद्ध है मीनाकारी के लिए, यानी ये प्रतापगढ़ जो है किस लिए प्रसिद्ध है? तो ये मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध है। राजस्थानी चित्रकला को कितनी मुख्य शैल मुख्य शैलियों तथा उनकी उपशैलियों में विभाजित किया गया। तो इसको जो है चार में विभाजित किया गया। कितनी? चार में। मुख्य शैली चार हैं और फिर उसकी अन्य उपशैली हैं। तो पहली शैली है मेवाड़। कौन सी है? मेवाड़। तो मेवाड़ के अंतर्गत आती है आपकी उदयपुर, देवगढ़, नाथद्वार। क्या आती है? उदयपुर, देवगढ़, नाथद्वार। फिर है दूसरी मारवाड़ शैली। कौन सी है? मारवाड़। इसमें आती है आपकी जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़, अजमेर, नागौर। क्या क्या आती है? जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़, अजमेर, नागौर। अगली है तीसरी जो शैली है मुख्य, वो है हड़ौती। कौन सी है? हड़ौती। इसमें आती है आपका कोटा, बूंदी, झालावाड़। फोर्थ जो शैली है वो है ढूंढाड़ या ढूंढार, ठीक है, कहीं कंफ्यूज नहीं होना। तो जयपुर, अलवर, उनियारा, ये जो शैली है ये इसके अंतर्गत आती है। तो सबसे पहली जो शैली है मेवाड़ शैली। कौन सी? मेवाड़ जो शैली है, इसी के, इसी का जो है आज हम विस्तृत रूप से इसके बारे में आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। और जैसा मैंने आपको बताया है कि इसी तरह से साथ बनिए, बने रहिएगा। और जब ये पूरी राजस्थान कला होगी तो कुछ विशिष्ट क्वेश्चन जो होंगे मैं जो मेरे द्वारा बनाए गए होंगे वो आपको जो है मैं लास्ट में कराऊंगी एक। तो अब चलते हैं हम मेवाड़ शैली पे। मेवाड़ राज्य की नींव किसने और कब डाली, यानी मेवाड़ राज्य की जो है स्थापना कब हुई थी? तो ये की थी बापा रावल ने। किसने की थी? बापा रावल ने। कब की थी? 1928 ईस्वी में। कब की थी? 1928 ईस्वी में। मेवाड़ शैली की उत्पत्ति हुई थी, यानी मेवाड़ शैली की उत्पत्ति कब हुई थी? तो ये हुई थी 1605 ईस्वी, ईस्वी के पूर्व, यानी कब हुई थी? 1605 ईस्वी पूर्व हुई थी। निम्नलिखित में से प्राचीनतम Rajasthani Shaili है, तो यानी सबसे प्राचीनतम जो Rajasthani Shaili है वो कौन सी है? तो वो है आपकी मेवाड़। कौन सी शैली है? मेवाड़। आगे है मेवाड़ लघु चित्रकला का का प्रारंभिक केंद्र था, यानी मेवाड़ का जो था प्रारंभिक केंद्र कौन सा था? तो इसका था प्रारंभिक केंद्र जो था श्रीनाथ द्वारा। कौन सा था? श्रीनाथ द्वारा। किसने अपने राजमहल में चितेरों की ओवरी नाम से कला विधि स्थापना की, यानी चितौरों की ओवरी जो थी किसने स्थापित की थी अपने राजमहल में? तो ये की थी महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। किसने की थी? महाराणा जगत सिंह प्रथम ने। अगला क्वेश्चन है मेवाड़ शैली का आरंभिक चित्रित ग्रंथ है, तो वो है स्वांग पडिकम या सूत्र चुन्नी, ठीक है। अगला है तत्पश्चात उसके पास, उसके बाद जो है लिखा गया था वो था सुपार्श्वनाथ चरित्रम। कब कौन सा लिखा गया था? सुपार्श्वनाथ चरित्रम। और ये जो था पहले वाला ये लिखा गया था 1260 ईस्वी में, और दूसरा जो ये लिखा गया है ये लिखा गया है 1423 में।
कब लिखा गया? 1423 में। मेवाड़ शैली का सर्वप्रथम उजला रूप दिखाई देता है, यानी अच्छी रूप से जब तक विकसित हो गई थी तो वो कब दिखाई दिया? तो ये दिया था 1540 ईस्वी में। कब दिया? 1540 में विल्हणकृत चोर पंचाशिका में। किसमें दिखा? विल्हणकृत चोर पंचाशिका ग्रंथ के चित्रों में। तो अब आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि चोर पंचाशिका की रचना किसने की? तो किसने की थी? विल्हण ने की थी। या चोर पंचाशिका की रचना कब हुई? तो कब हुई? 1440 में। आगे चलते हैं। किसके शासन में मेवाड़ शैली का चरमोत्कर्ष दिखाई देता है? तो वो दिखाई देगा देता है जगत सिंह प्रथम के। किसके समय में? जगत सिंह प्रथम के। साहबदीन और निसारदीन किस शैली के चित्रकार थे? तो साहबदीन जो थे और निसारदीन जो थे ये मेवाड़ शैली के जो थे प्रमुख चित्रकार थे। साहबदीन तथा निसारदीन ने रागमाला का चित्रण कहाँ किया? तो इसका जो चित्रण जो किया था चावंड में किया था। कहाँ किया? चावंड में। और ये वर्तमान में कहाँ संग्रहित है? तो ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में सुरक्षित है। और आपसे अगर ये पूछा जाए तो कि पहले किस रागमाला का चित्रण हुआ Rajasthani Shaili में सबसे, तो आपका आंसर होगा चुनार। क्या होगा? चुनार रागमाला का। ठीक है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। चावंड रागमाला चित्रों का समय था, तो यानी इसका जो चित्रण जो था वो कब हुआ था? तो ये हुआ था 1605 में। कब हुआ था? 1605 में। आगे है चावंड रामायण चित्रकारों के संरक्षक थे, यानी चावंड रामायण जो थी वो किसके संरक्षण में लिखी गई थी? तो ये जो चावंड रामायण जो थी ये महाराजा अमर सिंह के समय में लिखी गई थी। किसके समय में? अमर सिंह के। मेवाड़ में 1630 में रसिक प्रिया को चित्रित किसने किया था? यानी 1630 में किसको? रसिक प्रिया को। और चावंड रामायण रागमाला जो थी वो हुआ था 1605 में। तो ये किया था साहबदीन ने। किसने किया था? साहबदीन ने। आगे है अमरू शतक के चित्रों के लिए कौन सी शैली प्रसिद्ध है? यानी अमरू शतक के जो चित्र मिले हैं कौन सी शैली में मिले हैं? तो ये मिले हैं आपके मालवा शैली में। श्री श्रीमद् भागवत, रामायण, रागमाला, गीत गोविंद तथा नायिका भेद के चित्र सर्वप्रथम कहाँ चित्रित किए गए हैं? किसके? रागमाला के और आपके रामायण के, गीत गोविंद के, श्री भगवत गीता के, नायिका भेद के, इन सब के जो चित्र मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं? आपके मेवाड़ से मिले हैं। किस Rajasthani Shaili में अश्वारूढ़ व्यक्ति चित्र अधिक प्रसिद्ध है? यानी किस शैली में जो है अश्वारूढ़ यानी घोड़े पर चढ़े हुए व्यक्तियों के जो चित्र मिले हैं तो ये मिले हैं बुंदेलखंड में। कहाँ से मिले हैं? बुंदेलखंड में। मेवाड़ में भागवत पुराण की सचित्र प्रति का निर्माण कब और किसने किया? तो भागवत पुराण का पुराण जो थी इसका निर्माण जो किया था ये हुआ था आपका 1648 में। और किसने किया था? साहबदीन ने। किसने किया था? साहबदीन ने।
आगे है, मेवाड़ शैली का प्रमुख केंद्र कौन सा है? तो मेवाड़ शैली का जो प्रमुख केंद्र है वो है उदयपुर। कौन सा है? उदयपुर। मेवाड़ शैली के लघु चित्रों में किसको प्रमुखता दी गई है? तो मेवाड़ शैली के जो चित्रों में है किसको प्रमुखता दी गई है? तो प्रमुखता दी गई है श्री कृष्ण जी को। मेवाड़ शैली का प्रिय विषय है, मेवाड़ शैली जो है उसका प्रिय विषय क्या है? तो उसका प्रिय विषय है कृष्ण। और एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किस पशु का अधिक अंकन हुआ है या किस पद, पशु को अधिक अधिक जो है चित्रित किया गया है, तो वो होगा आपका गाय। क्या होगा? गाय। यहाँ लिख दूँ मैं हिसाब से, तो क्या होगा? गाय का अधिक चित्रण हुआ है। मेवाड़ लघु चित्र शैली का प्रमुख चित्रण विषय क्या था? तो ये जो था धार्मिक था। क्या था? धार्मिक था। और धार्मिक में जैसे गीत गोविंद, गीत गोविंद था आपका, रामायण था, तो ऐसे ऐसे विषयों विषयों पर जो है इसमें जो है चित्रण किया गया। तो ये किस तरह के विषय है? धार्मिक। और ठीक है, और ये, ये क्या बोलते हैं आपके नायिका भेद, इनका, इन सब का जो है इसमें चित्रण हुआ है। मोटी एवं नाटी मानव आकृतियां किस शैली की हैं? तो जो मोटी और नाटी आकृतियां हैं वे हैं आपकी मेवाड़ शैली की। कौन सी शैली की है? मेवाड़। मेवाड़ में, में आंखें बनाई गई हैं, यानी मेवाड़ शैली में जो आंखें कैसी हैं? मीनाकृत। मीना, मीन क्या होती है? मछली, और आकृति यानी आकृति की, यानी मछली की आकृतियों के समान जो है आंखें बनाई गई हैं। मेवाड़ शैली का प्रमुख आकर्षण क्या है? तो मेवाड़ शैली का जो प्रमुख आकर्षण है वो है चटक रंग। क्या है? चटक रंग। मेवाड़ शैली के चित्रों के रंग है, यानी कैसे रंग है? तो इस शैली में जो है चटकीले रंगों रंग जो है वो भरे गए हैं। कैसे रंग भरे गए हैं? चटकीले। और इससे आगे का भाग जो है मैं अपनी आने वाली वीडियो में लेकर उपस्थित होंगी। ठीक है, तो सभी साथियों से अनुरोध है कि प्लीज़ जो है मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।